ताज नगरी आगरा के अलग-अलग वाडों में फैली गंदगी अब लोगों के लिए परिशानी का सबब बनती जा रही है नगर निगम की उदासिंता के चलते छेत्री लोग इसी गंदगी के साथ अपना जीवन जीने पर मड़ूर हो गए है और यहां तस्वीर ताज नगरी आगरा के जगदिस पूरा के भीमनगर की है यहां जगा जगा कोड़े के धेर लगे हुए है नालिया बिल्कुल चौक पड़ी हुई है यहां के लोग लंबे समय से इस गंदगी के चलते बहत परिशान है छेदे लोगों करना है कि नगर निगम से कोई भी कर्मचारी यहां सापसफाई के लिए नहीं आता है जिसके चलते यहां बहत गंदगी पस्री पड़ी रहती है और यहां के लोग लंबे समय से इसे गंदगी के साथ रह रहे है लोगों करना है कि नगर निगम में शिकायत के बाद भी यहां से कुड़े का धेर उठाने के लिए कोई नहीं आता और नहीं यहां के पारशद लोगों को कोई भी सुनवाई करते हैं इस वाट कि लोग पानी के यह भी बहुत परिशान है लोगों का करना है कि यहां पर पानी के सप्लाई भी बंद है जिसके चलते भी वह बहुत परिशान नजर आते हैं लेकिन इन लोगों की सुनने वाला ना तो कोई है ना सब्मदित भी भाग ही नहीं च्छेत्रिय पार्शाद परिशानी के लूगा है मैं यह कॉम पार आप। एक लोग त 550 जो दॉरते जमत कहते जारएं पानियों का अझाटेगा दर जाएंगे अभी तककुछ नहां रहो जा सकता है धाओर पानी नहीं कि क्या दिक़े जो लोगों आपके अपनी नहीं हूं पानी की बिल्कुल भी कोई सपाई करने वाले निया ते पानी की भी बिल्कुल भी बिल्कुल भी नहीं है कितने सलंबे समय से आप लोग इन परिशानी बहुत है कम सकंदे लिए नालिकी भी बिल्कुल भी सुब्दा नहीं हैं वो कहएदे है का गंदगी नहीं कोई नहीं आता है कि उसके गंदगी हो रहे हैं